Hello students, layer three education welcomes you. आज यहाँ पर मैं आपको जो कृषि के प्रकार होते हैं उनके बारे में बताने वाली हूँ और साथ ही यहाँ पर हम कुछ क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। इससे पहले एक वीडियो आपको कृषि के ऊपर मिल चुका है, तो कुछ क्वेश्चन वहाँ पर रह गए थे और कुछ टॉपिक वहाँ पर छूट गए थे, रिमेनिंग टॉपिक, उनको आज हम कवर कर रहे हैं। जैसे कि झूम कृषि के बारे में हम देख चुके थे, झूम कल्टीवेशन क्या होता है, इसे एक प्रकार से हम स्थानांतरित कृषि भी बोल सकते हैं। इस कृषि में क्या किया जाता है, सबसे पहले भूमि जो रहती है, एक भूमि सिलेक्ट की जाती है, वहाँ पर जितने भी वन हैं, जितने भी वृक्ष झाड़ियाँ हैं, उनको पहले जलाकर जो भूमि है उसको साफ़ किया जाता है। फिर जो राख बनती है उस पर क्या की जाती है, मोटे अनाज को बिखेर कर, मतलब इन हल और इन माध्यम से खेती की जाती है। मतलब खेती करने का एक सबसे पुराना तरीका यदि आपसे पूछा जाए तो झूम कृषि को कहा जा सकता है। अब इस खेती से क्या होता है कि दो से तीन वर्ष तक फसल प्राप्त होती है। उसके बाद क्या होता है कि वो फसल जो भूमि जो रहती है उसकी उपजाऊ क्षमता धीरे धीरे ख़त्म होने लग जाती है। तो कृषक लोग क्या करते हैं, उस भूमि को छोड़कर किसी और जगह चले जाते हैं और फिर दूसरी जगह पर वापस से वन जो क्षेत्र रहता है जहाँ पर फसल उगी हुई रहती है या फिर वृक्ष लगे हुए रहते हैं, उसको जलाकर वापस वहाँ पर खेती करना स्टार्ट कर देते हैं। तो इस प्रकार से हम इस खेती को काटो व जलाओ खेती या फिर बुश फैलो कृषि बोल सकते हैं। तो आपको झूम कृषि से क्या-क्या चीज़ें याद रखनी है, इसे स्थानांतरित कृषि कहते हैं या फिर स्थानांतरणशील कृषि कहते हैं, काटो और जलाओ कृषि कहते हैं और बुश फैलो कृषि, झूम कल्टीवेशन भी हम इसको बोल सकते हैं। और कृषि में क्या किया जाता है, पहले एक भूमि को सिलेक्ट किया जाता है, वहाँ पर जो भी वृक्ष लगे हुए रहते हैं उनको काट कर जला दिया जाता है, ठीक है, भूमि को साफ किया जाता है और उसके बाद जो हमारे जो पुराने सामान होते हैं, कृषि के जो उपकरण होते हैं, उसके माध्यम से वहाँ पर कृषि की जाती है। तो ये सा हमारा झूम कृषि के बारे में कि झूम कृषि क्या होती है। दूसरा पॉइंट है हमारा निर्वाहक कृषि यानी कि सस्टेनेबल फार्मिंग क्या होती है। तो भारत में अनादिकाल से कृषि की यही प्रथा प्रचलित है। इसमें खाद्य पदार्थों की प्रधानता होती है तथा वर्ष में दो या तीन फसलें सघन रूप से उगाई जाती है। मानव तथा पशु बल का प्रयोग कर पुराने ढंग के उपकरणों की सहायता से घरेलू मांग की पूर्ति के लिए कृषि की जाती है। इस कृषि में सिंचाई सुविधाओं की कमी, सूखा तथा बाढ़ की क्षति, उन्नत बीज उर्वरकों व कीटनाशकों का बिल्कुल न्यून प्रयोग होता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो कृषि के पुराने उपकरण है ना, उन्हीं से कृषि की जाती है और इनका लक्ष्य ये रहता है कि हाँ, हमारी घरेलू मांग जो घरों की आवश्यकता होती है सिर्फ वो पूरी हो जाए, उतना ही ये कृषि करते हैं। तो इस प्रकार की कृषि को सस्टेनेबल कृषि या फिर निर्वाहक कृषि बोला जाता है। निर्वाहक मतलब कि हमारा एक प्रकार से निर्वहन चल रहा है, जनजीवन अच्छा चल रहा है, तो इस प्रकार की कृषि को हम बोलते हैं सस्टेनेबल फार्मिंग। आगे बात करते हैं वाणिज्यिक कृषि, कमर्शियल फार्मिंग क्या होती है। तो यह पूर्णतः व्यापारिक उद्देश्य से की जाने वाली कृषि होती है जिसमें नकदी फसलों का उत्पादन किया जाता है। इस कृषि में सिंचाई, उन्नत किस्म के अधिक उपज वाले बीज, रासायनिक उर्वरक, पीड़ानाशी, फार्म मशीनरी पर विशेष बल दिया जाता है। मतलब इसमें जो आधुनिक उपकरण है उनका अधिकता में प्रयोग किया जाएगा, क्योंकि एक प्रकार की वाणिज्यिक कृषि है तो इसका मेन लक्ष्य होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा फसल का उत्पादन करके कमाई की जा सके। तो ये लोगों का जो एक आमदनी का जो साधन है वो वाणिज्यिक कृषि हो सकती है, ठीक है। सस्टेनेबल में सिर्फ घरेलू आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, वाणिज्यिक में एक कमाई का साधन हो जाता है आपका कृषि। तो पूरा व्यापारिक उद्देश्य से किया जाता है।
नए नए उर्वरकों का प्रयोग किया जाता है, नई नई जो मशीनरी होती है उनका यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। इसके अंतर्गत बड़े बड़े फार्मों की स्थापना करके उद्योगों की भांति किसी एक ही प्रकार की विशेष कृषि की जाती है, मतलब किसी एक ही प्रकार की फसल को बोया जाता है और उसी से आमदनी यहाँ पर जनरेट की जाती है। यह एक पूंजी सघन कृषि है जिसमें फसलों का अधिशेष उत्पादन बाजार में लाभ कमाने के लिए किया जाता है। और इस कृषि का विस्तार कौन से क्षेत्रों में देखने को मिल सकता है, तो उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में आप इस प्रकार की कृषि को देख सकते हो, वाणिज्यिक कृषि को यानी कि कमर्शियल फार्मिंग को आप देख सकते हो। ठीक है, आगे बात करते हैं गहन कृषि इंटेंसिव फार्मिंग क्या होती है। तो देखो, यह कृषि भूमि की प्रत्येक इकाई पर अधिक मात्रा में पूंजी व श्रम का उपयोग करके निश्चित समयावधि में फसलों का अधिकतम उत्पादन संभव इस कृषि के माध्यम से, इंटेंसिव फार्मिंग के माध्यम से किया जा सकता है। सामान्यतः 200% से अधिक सस्य गहनता वाला क्षेत्र सघन कृषि क्षेत्र माना जाता है। अब सघन कृषि क्षेत्र आपको किस आ, किसे मान सकते हैं, जहाँ पर 200% से अधिक एरिया में कृषि की जा रही है उसे हम बोलेंगे सघन कृषि क्षेत्र। वास्तव में अधिक जनसंख्या घनत्व तथा कम भूमि उपलब्धता वाले क्षेत्र में रासायनिक उर्वरक, उन्नत बीजों, कीटनाशक दवाइयों, सिंचाई, फसल परिवर्तन आदि के अधिकतम प्रयोग से यह कृषि की जाती है। और भूमि की उपलब्धता के आधार पर दो प्रकार की खेती यहाँ पर की जाती है। पहली होती है हमारी गहन कृषि और दूसरी होती है विस्तृत खेती। अब यहाँ पर जो गहन कृषि, इसके अंदर क्या हो रहा है कि आपके पास भूमि का जो है एक सीमित एरिया अवेलेबल है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर आप ज़्यादा लोगों से काम करवा रहे हो, ज़्यादा से ज़्यादा फसल का उत्पादन कर रहे हो, तो ये कृषि हमारे लिए क्या कहलाएगी, गहन कृषि कहलाएगी, इंटेंसिव फार्मिंग। क्योंकि भूमि तो कम है लेकिन आपके पास काम करने वाले लोग ज़्यादा है, श्रम ज़्यादा है, ज़्यादा से ज़्यादा आप श्रम का उपयोग करके कम से कम भूमि में ज़्यादा से ज़्यादा फसल का उत्पादन करके ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग कर सकते हो, तो उसी को हम बोलते हैं गहन कृषि। तो यह कृषि भूमि की प्रत्येक इकाई पर अधिक मात्रा में, मतलब प्रत्येक इकाई पर अधिक मात्रा में पूंजी व श्रम का उपयोग करके एक निश्चित समय में ज़्यादा से ज़्यादा फसल का उत्पादन करना संभव हो पाता है। ठीक है, तो यही होती है हमारी गहन कृषि या फिर इंटेंसिव फार्मिंग। अब आगे बात कर लेते हैं, हमारे पास है विस्तृत खेती। एक्सटेंसिव फार्मिंग का मीनिंग क्या होता है, तो बड़े बड़े जोत वाले आकार खेतों पर यांत्रिक विधियों से की जाने वाली कृषि को विस्तृत कृषि कहा जाता है। इस कृषि में श्रमिक का उपयोग कम होता है परंतु प्रति व्यक्ति उत्पादन की मात्रा अधिक होती है। अब देखो, कम जनसंख्या वाले क्षेत्रों में इस प्रकार की कृषि की जाती है क्योंकि कृषि भूमि की उपलब्धता अधिक होती है। यद्यपि प्रति हेक्टेयर उत्पादन कम होता है किंतु कुल उत्पादन यहाँ पर काफ़ी अधिक हो जाता है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जस्ट हमारा जो गहन कृषि है ना उसका उल्टा हो जाएगा। यहाँ पर भूमि तो बहुत ज़्यादा है लेकिन काम करने वाले लोग कम है, क्योंकि जहाँ ऐसे क्षेत्रों में ये कृषि की जाती है जहाँ पर लोग काफ़ी कम होते हैं तो यहाँ पर श्रम जो है वो काफ़ी कम लगता है। लेकिन उत्पादन की यदि हम बात करें तो प्रति इकाई उत्पादन तो कम होता है, ठीक है, जैसे कि प्रति इकाई इस पर्टिकुलर एरिया वाइज बात कर लें तो प्रति इकाई उत्पादन तो कम होगा, लेकिन जो ओवरऑल उत्पादन है कि पूरे खेत से आपको जो उत्पादन मिलेगा वो सफिशिएंट होगा, वो काफ़ी अधिक होगा। तो विस्तृत कृषि कृषि को आप ऐसे समझ लो कि ये जो एक्सटेंसिव फार्मिंग होती है, बड़े-बड़े जोत आकार वाले क्षेत्रों पर यांत्रिक विधियों से की जाने वाली कृषि को विस्तृत कृषि कहा जाता है। इस कृषि में श्रमिक का उपयोग कम होता है किंतु प्रति व्यक्ति उत्पादन अधिक होता है। साथ ही कम जनसंख्या वाले क्षेत्रों में इस प्रकार की कृषि होती है क्योंकि कृषि भूमि की उपलब्धता अधिक होती है, बहुत ज़्यादा कृषि भूमि यहाँ पर अवेलेबल होती है। और प्रति यदि हम बात करें कि प्रति हेक्टेयर उत्पादन की बात करें तो कम होता है, लेकिन ओवरऑल कुल उत्पादन की यदि हम बात करें तो वो काफ़ी अधिक होता है। ठीक है, तो इंटेंसिव फार्मिंग गहन कृषि क्या होता है, एक्सटेंसिव फार्मिंग क्या होता है, ये दोनों चीज़ें क्लियर है। तो अब आगे मूव करते हैं, पारिस्थितिकी कृषि यानी कि इको फार्मिंग क्या होता है। तो इस कृषि प्रणाली में पारिस्थितिकी संपदा को बिना हानि पहुँचाए कृषि की जाती है। रासायनिक उर्वरकों व कीटनाशकों के स्थान पर यहाँ पर जैविक उर्वरकों व कीटनाशकों को प्राथमिकता दी जाती है। यहाँ पर रासायनिक उर्वरकों का नहीं प्रयोग किया जाता है, जैविक उर्वरक जो होते हैं उन्हीं का प्रयोग किया जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो पारिस्थितिकी साइकिल चलता है, पारिस्थितिकी तंत्र चलता है, उसको हानि नहीं पहुँचती है। और कृषि की इस पद्धति का मुख्य उद्देश्य प्रकृति को प्रकृति से उसकी सामर्थ्य तथा उत्पादन लेना और पारिस्थितिकी गतिविधियों में न्यून हस्तक्षेप करना तथा भूमि को क्षति पहुंचाए बिना कृषि करना है। पारिस्थितिकी तत्वों को प्राकृतिक पोषकों से ही लौटाना है। इसमें वर्मी कंपोस्ट, कीटनाशक के रूप में नीम खाद का प्रयोग तथा टिश्यू कल्चर या फिर हम बोल सकते हैं वर्मी कल्चर का यहाँ पर प्रयोग किया जा सकता है। तो इस प्रणाली में जो पारिस्थितिकी कृषि होती है, इको फार्मिंग होती है, यहाँ पर कोई भी रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग नहीं किया जाएगा, जैविक आधार पर खेती की जाएगी। और जैसे कि जो जैविक उर्वरक होते हैं जैसे कीटनाशक, वर्मी कंपोस्ट, नीम खाद, टिश्यू कल्चर आदि का प्रयोग करके यहाँ पर खेती की जाती है। तो इस प्रकार की खेती को बोला जाता है इको फार्मिंग। अगली बात करते हैं रेंचिंग खेती की। इसका क्वेश्चन आपके एक एग्जाम में पूछा हुआ था, इसीलिए वापस से आज हम ये क्वेश्चन जो है, ये जो सीरीज़ है खेती वाली, इसको वापस से आज कंप्लीट कर रहे हैं। तो इस प्रकार की कृषि में प्राकृतिक वनस्पति पर विभिन्न प्रकार के पशुओं जैसे भेड़, बकरी आदि को चराया जाता है। इस खेती में फसल का उत्पादन नहीं किया जाता है, अतः यह कृषि अधिकांश उन देशों में की जाती है जैसे कि जहाँ घास वाले एरिया ज़्यादा होते हैं, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, तिब्बत तथा भारत के पर्वतीय तथा पठारी क्षेत्रों में इस प्रकार की खेती की जाती है। यहाँ पर क्या किया जाता है, भेड़ को चराना, बकरियों को चराना, तो ये भी इस, इस प्रकार के जो कार्य होते हैं इसको भी एक नाम दे दिया गया जिसको बोला जाता है रेंचिंग खेती। ठीक है, तो सिर्फ इसमें फसल उत्पादन ना करते हुए पशुओं को चराना और ये इस प्रकार से किया जाता है। प्राकृतिक जो वनस्पति होती है ना, उसके ऊपर पशुओं को चराया जाता है जैसे भेड़, बकरी आदि। तो इस प्रकार की खेती को बोला जाता है रेंचिंग खेती। उसके बाद बात करते हैं निगमित खेती क्या होती है, कॉर्पोरेट फार्मिंग क्या होती है। तो कृषि की इस प्रणाली में खेती का प्रबंध एक निगम द्वारा किया जाता है। निगम के सदस्यों का दायित्व होता है और संपूर्ण व्यवस्था संचालन जो एक मंडल के द्वारा की जाती है। अधिक मात्रा में भूमि और पूंजी की यहाँ पर आवश्यकता होती है। हमारे देश में यदि हम बात करें तो महाराष्ट्र, तमिलनाडु और चेन्नई के कुछ देशों में, कुछ क्षेत्रों में इस प्रकार की खेती की जाती है। जैसे पूरी वो सरकार के अंडर में होती है, जैसे हम यहाँ पर निगम उसका ध्यान रख रहा है, फिर सारी जवाबदारी एक मंडल की जा रही है, ठीक है। तो ये पूरी हमारी सरकारी खेती होती है, उस प्रकार से आप इसको बोल सकते हो निगमित खेती, कॉर्पोरेट फार्मिंग। कई फार्मों कई फार्मों को समेकित कर केंद्रीय सरकार के अधीन भारतीय राज्य फार्म निगम लिमिटेड के अंतर्गत व्यापारिक दृष्टि से खेती की जाती है। राष्ट्रीय किसान आयोग ने कृषि के व्यावहारिक लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए इस प्रकार की खेती को बढ़ाने का सुझाव दिया है, जहां पर व्यक्ति अपना खुद का लाभ न देखते हुए हम देश में कृषि को किस प्रकार से आगे बढ़ा सकते हैं, इस प्रकार का लक्ष्य रखा जाता है। तो इस प्रकार की कृषि को बोला जाता है निगमित खेती या फिर कॉरपोरेट फार्मिंग, जहाँ पर एक सरकार के अधीन रहकर खेती की जाती है, मतलब उसका पूरा दायित्व जो रहता है निगम का होता है, मंडल का होता है, तो इस प्रकार की खेती को कॉरपोरेट फार्मिंग बोला जाता है। अब बात करते हैं सहकारी खेती, कोऑपरेटिंग फार्मिंग। अब देखो इस खेती में क्या होता है, इस खेती को अपनाने के पीछे दो आधार है, मतलब कि ये खेती क्यों अपनाई गई। खेती के छोटे तथा बिखरे होने की समस्या का समाधान तथा भूमि का सामाजिकरण कर भूमिहीनों, छोटे किसानों तथा कृषि श्रमिकों के साथ न्याय करना है। खेती की इस प्रणाली में किसान परस्पर लाभ के उद्देश्य से स्वेच्छापूर्वक अपनी भूमि, श्रम और पूंजी को एकत्र करके सामूहिक रूप से खेती करते हैं। भूमि के उपविभाजन से जनित समस्याओं का समाधान इसी कृषि पद्धति से किया जा सकता है। अब इस खेती के अंदर यहाँ पर क्या किया जाएगा, सबसे दो लक्ष्य रखे गए कि जो छोटे-छोटे किसान होते हैं कि खेती के जो बिखरे होने की समस्या है उनको एक पर्याप्त तरीके से भूमि उपलब्ध करवा दी जाती है, और जिन किसान लोगों के पास भूमि नहीं होती है उनको यहाँ पर भूमि दी जाती है। अब वो क्या करेंगे, वो भूमि पर अनाज उगाएंगे और उसका कुछ हिस्सा वो अपने पास रखेंगे और कुछ हिस्सा सरकार को दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो भूमिहीन किसान होते हैं उनको भी कार्य करने को मिल जाता है, उनको भी रोजगार मिल जाता है, और साथ ही जो सरकार का जो लक्ष्य है वो भी यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। चलो आगे बात करते हैं ऑर्गेनिक कृषि की। तो ऑर्गेनिक कृषि के अंदर क्या होता है, यह कृषि उत्पादन की एक ऐसी विधि होती है जिसमें रासायनिक उर्वरकों व कीटनाशकों का प्रयोग नहीं किया जाता, पूर्णतः ऑर्गेनिक खेती होती है, जैविक उर्वरकों का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। 1930 से 1940 के दशक में शुरू की गई इस प्रकार की कृषि के जनक कौन है वो आपसे पूछा जा सकता है। तो इस प्रकार की कृषि के जनक है अल्बर्ट हावर्ड को माना जाता है इस प्रकार की कृषि के जनक। और भारत में भी दसवीं जो पंचवर्षीय योजनाएं हैं, जैसे हमारी पंचवर्षीय योजनाएं चलती है ना, तो भारत में दसवीं जो पंचवर्षीय योजना के अंतिम चरण में ऑर्गेनिक खेती के उत्पादन और उसको काफ़ी प्रोत्साहित किया गया था। फिर साथ ही राष्ट्रीय ऑर्गेनिक खेती परियोजना यहाँ पर शुरू की गई थी, जिसमें क्या किया गया था, फलों और सब्जियों के कचरे के लिए कंपोस्ट इकाइयाँ, जैव उर्वरक उत्पादन, कृमि पालन, वही वर्मी कंपोस्ट के लिए अंडज उत्पत्ति शालाएँ आदि हेतु वित्तीय प्रोत्साहन देने पर बल दिया गया था। मतलब कि जो दसवीं पंचवर्षीय योजना है ना, ऑर्गेनिक खेती किस तरीके से की जाती है और कितनी वित्तीय सहायता, मतलब कि कितना फंड दिया जाए भारत सरकार की तरफ से, वो सारी चीज़ें भारत की दसवीं पंचवर्षीय योजना के अंदर बोली गई थी। और किसके द्वारा शुरुआत की गई थी, 1930-1940 में अल्बर्ट हावर्ड इसके जनक माने जाते हैं। तो ऑर्गेनिक खेती में आप क्या-क्या चीज़ें याद रख सकते हो, सबसे पहले तो इसमें यहाँ पर रासायनिक उर्वरकों व कीटनाशकों का प्रयोग नहीं किया जाता। 1930 से 40 के दशक में ये स्टार्ट हुई थी। अल्बर्ट हावर्ड इसके जनक माने जाते हैं और भारत की जो 10वीं पंचवर्षीय योजना है उसमें भारत सरकार द्वारा इस जो ऑर्गेनिक खेती इसको काफ़ी प्रोत्साहित किया गया था और साथ ही वित्तीय फंड जो है भारत सरकार के द्वारा बजट में जो आता है उसको आवंटित किया गया था। फिर इसमें बताया हुआ है कि वस्तुतः इस प्रकार की कृषि का मुख्य उद्देश्य मृदा की प्राकृतिक गुणवत्ता को बनाए रखने के साथ साथ, मृदा की गुणवत्ता तो बनी रहेगी क्योंकि आप यहाँ पर जैविक उर्वरकों का प्रयोग कर रहे हो, उसके साथ ही क्या कर रहे हो, लघु स्तरीय कृषि व सतत कृषि की ओर कदम बढ़ाना है। और यहाँ पर बात की गई उत्तराखंड के नैनीताल जिले में जो एक माकंदपुर गाँव में शत प्रतिशत ऑर्गेनिक खेती होने के कारण उसे ऑर्गेनिक गाँव दिया गया है। ठीक है, तो आपसे यूँ पूछ लिया जाए कि ऑर्गेनिक गांव कौन सा है, गांव की यहाँ पर बात की गई तो उत्तराखंड के नैनीताल जिले का माकंदपुर गांव में पूर्णतः जैविक खेती की जाती है, ऑर्गेनिक खेती की जाती है, तो उसका नाम है ऑर्गेनिक गांव। ठीक है, और यदि आपसे राज्य की बात की जाए तो राज्य में सिक्किम राज्य प्रसिद्ध है। अगला बात कीजिए कि यहाँ के किसान खेतों में रासायनिक खाद का प्रयोग नहीं करते हैं। कृषि क्षेत्र में बायोटिक पार्क बनाने वाला प्रथम राज्य पंजाब है। यहाँ पर रासायनिक खाद का प्रयोग किया नहीं जाएगा ऑर्गेनिक खेती में। और जो बायोटिक फार्म है, पूर्णतः बायोटिक पार्क बनाने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा है, पंजाब है। तो ऑर्गेनिक खेती में आपको यहाँ से करंट अफेयर्स भी आपका कंप्लीट हो जाएगा और साथ ही ऑर्गेनिक खेती क्या होती है ये सारी चीज़ें, हमारा स्टैटिक पार्ट जो है कि किसके द्वारा इसका जनक कौन माने जाते हैं, ये चीज़ें भी यहाँ पर आपकी कंप्लीट हो जाती है। ठीक है, तो आपको बायोटिक पार्क कहाँ पर बना हुआ है, पंजाब में बना हुआ है। ऑर्गेनिक गाँव कौन सा है, तो नैनीताल का माकंदपुर गाँव। और राज्य पूछा जाए तो राज्य में हमारा सिक्किम है। आगे बात करते हैं जीरो फार्मिंग क्या होती है। तो बढ़ती खाद्य ज़रूरतों को देखते हुए फसल के उत्पादन को बढ़ाने के लिए तीव्र प्रयास किए जा रहे हैं। इस हेतु विभिन्न उर्वरकों, कीटनाशकों, नई नई तकनीकों का प्रयोग किया जा रहा है। अब ये जो नई नई तकनीकें होती है इसके इसकी वजह से क्या होता है कि कृषि की जो उपजाऊ क्षमता है, भूमि की जो उपजाऊ क्षमता है वो ख़त्म हो जाती है और साथ ही कुछ सालों के बाद पूरी इस तरीके से वो ख़त्म हो जाती है कि उस पर कृषि नहीं की जाती। तो इस समस्या से निपटने के लिए क्या किया जाता है, जीरो इनपुट फार्मिंग तकनीक अपनाई जाती है। अब यहाँ पर आप क्या करेंगे कि जो उर्वरक, खाद्य, कीटनाशक होते हैं ना, इनका आप यहाँ पर प्रयोग बोल सकते हैं कि जो बाहर से जो उर्वरक, खाद्य, कीटनाशक आदि नहीं डालेंगे। अगर बाहर से आप रासायनिक उर्वरकों, कीटनाशकों का प्रयोग नहीं करेंगे तो भूमि की उर्वरा शक्ति भी खत्म नहीं होगी और फसल क्या रहेगी, पोषण युक्त रहेगी। और ऐसी कृषि में स्टार्टिंग के तीन साल तक आप जैविक खेती का प्रयोग करते हो। जैविक खेती करते हो मतलब कि आप जो वर्मी कंपोस्ट हो गया, नीम खाद हो गई, इस प्रकार के खाद का प्रयोग करते हो, बिल्कुल इसमें आप कीटनाशकों का प्रयोग नहीं करोगे। इससे क्या होता है, इससे मृदा धीरे धीरे जीरो फार्मिंग के अनुकूल हो जाती है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं ई खेती, ई एग्रीकल्चर क्या होता है। तो ई एग्रीकल्चर या ई खेती इंटरनेट पर आधारित सूचना व संचार तकनीक से संबंधित जानकारी के आधार पर एक प्रकार की विकसित कृषि है। इसमें कृषि विकास हेतु नए उभरते तकनीकों का अनुप्रयोग तथा विभिन्न समाधान के माध्यम से कृषि विकास को बढ़ावा देने का लक्ष्य है। अब यहाँ पर ऐसा मत समझो कि इंटरनेट पर आप खेती करते हो, नहीं, इंटरनेट के माध्यम से आप सारी जानकारी प्राप्त करते हो और उसकी जो आपकी जो, जो इन्फॉर्मेशन आपने प्राप्त करी है इंटरनेट से, उसको आप अपने खेतों में अप्लाई करते हो। इस प्रकार की खेती को बोला जाता है ई खेती या फिर ई एग्रीकल्चर। ओके, तो इसमें करना क्या है, कुछ नहीं, आपको सारी जानकारी इंटरनेट से मिल जाएगी। इंटरनेट पे आप अपना एक खुद का पोर्टल बना सकते हो, ठीक है। जो भी सरकार के द्वारा बनाई गई है इन्फॉर्मेशन, वहाँ पर जाकर आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और वहाँ से जो है जो कृषि वैज्ञानिक होते हैं उनसे जानकारी प्राप्त करके आप अपनी खेती में उस चीज़ को, नई नई जो चीज़ें होती है जैसे मिट्टी का परीक्षण करना, इस तरीके से जितनी भी चीज़ें होती है कि आपकी मिट्टी कैसी है, कौन से पदार्थ, कौन से उर्वरकों का आप वहाँ पर प्रयोग कर सकते हो, कितनी नमी होना चाहिए, जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है आपको सारी वहाँ पर दे दी जाती है। तो इस प्रकार की खेती को बोला जाता है ई एग्रीकल्चर खेती। और इसके अंदर बताया हुआ है कि किसानों को मांग आधारित कृषि संबंधित सूचना उपलब्ध करवाना इसका मूल उद्देश्य है, ताकि वे उत्पादों के मूल्य, जुताई के विभिन्न सही तरीकों, फसल सुरक्षा और उत्पादों के सही मूल्य हेतु सक्षम खरीदारों से सीधा संबंध स्थापित कर सके। साथ ही आपको यहाँ पर ये सुविधाएं भी मिलती है कि आपका, जैसे कि आप फसल किसे बेचना चाहते हो वो भी आप वहाँ पर सर्च कर सकते हो कि आपको आपकी फसल का सही मूल्य किसके द्वारा दिया जा रहा है, आपको किसको अपनी फसल बेचना है। तो ये सारी चीज़ें जो होती है हमारी ई फार्मिंग के अंतर्गत आती है। आगे बात करते हैं संविदा या अनुबंध कृषि की। तो संविदा कृषि के अंतर्गत, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के अंतर्गत क्या किया जाता है, केला, आम, आलू, लहसुन, प्याज जैसे फसलों को विशेष किस्मों का उत्पादन किया जाता है। उदाहरण के लिए टमाटर में पंजाब, हरियाणा एवं राजस्थान, ठीक है, सूर्यमुखी के उत्पादन में आंध्र प्रदेश व कर्नाटक और फलों और सब्जियों के उत्पादन में तमिलनाडु और महाराष्ट्र जैसे राज्यों में संविदा कृषि हो रही है। अब ये क्या करते हैं कि हमारे यहाँ तो जैसे नॉर्मल टमाटर लगते हैं, बट ये क्या कर रहे हैं, इसकी कुछ विशेष किस्में उत्पादित कर रहे हैं, विशेष किस्मों से जनरेट करके नई नई फसल उगा रहे हैं, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा, कम से कम भूमि में ज़्यादा से ज़्यादा फसल का उत्पादन किया जा सके, ठीक है। तो ये यहाँ पर बताया हुआ है कि टमाटर का उत्पादन विशेष किस्म से पंजाब, हरियाणा, राजस्थान में हो रहा है। सूर्यमुखी जो फूल होता है उसका उत्पादन, जैसे उसका तेल निकलता है जो हम खाने में प्रयोग करते हैं, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक में, और फलों के और सब्जियों के लिए तमिलनाडु, महाराष्ट्र में इस प्रकार की जो संविदा कृषि होती है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग जो होती है वो की जा रही है, ठीक है। आगे हम बात करें शुष्क कृषि, ड्राई फार्मिंग क्या होती है। तो देखो यहाँ पर जहाँ बहुत कम वर्षा होती है, यानी कि 110 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा वाले क्षेत्रों में की जाने वाली कृषि को शुष्क कृषि, ड्राई फार्मिंग कहा जाता है। अब यहाँ पर वर्षा बहुत ज़्यादा कम होती है तो मृदा की नमी को बनाए रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। और इसके लिए इस प्रकार की जो कृषि होती है उस कृषि को बोला जाता है शुष्क कृषि या फिर ड्राई फार्मिंग। अब यहाँ पर आता है कि मिट्टी की नमी बनाए रखने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम परंपरागत तरीके से, जो पुराने तरीके होते हैं उससे कृषि करते हैं। तो परंपरागत शुष्क कृषि के अंतर्गत पहली वर्षा के पूर्व खेतों में गहरी व गहन जुताई कर दिया जाता है तथा वर्षा के पश्चात भूमि को समतल कर दिया जाता है, जिससे मिट्टी में नमी बनी रहती है। अब हमें चाहिए कि जब ऐसे क्षेत्र होते हैं जहाँ पर बारिश बहुत कम होती है या फिर न के बराबर होती है, तो वहाँ पर भी फसल का उत्पादन होता है, लेकिन जो पानी की आवश्यकता होती है उसको हम थोड़ा कम कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर परंपरागत उपकरणों का प्रयोग करके यहाँ पर हम बहुत गहरी जुताई कर देते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है उसके बाद क्या हम करते हैं, जब वर्षा आती है तो उसके पश्चात हम भूमि को समतल कर देते हैं ताकि जो पानी की जो नमी है, जो मिट्टी वहाँ पर है उसको वहीं पर रखा जाए और मिट्टी में जो है नमी बहुत टाइम तक बनी रहे। इस प्रकार इन क्षेत्रों में 45 से 60 दिनों में उपज दे सकने वाले मोटे अनाज जैसे मक्का, दलहन वाली फसलें जिसमें मसूर, चना, मूंग आदि की उपज संभव हो पाती है। परंतु छठी योजना से शुष्क कृषि में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया शुरू हुई, जिसका सातवीं योजना तक व्यापक विस्तरण हो गया। अब हमारी जो पंचवर्षीय योजनाएं चल रही है, तो छठी योजना में जो हम शुष्क खेती करते हैं, ड्राई फार्मिंग करते हैं, उसके लिए भी बहुत सारी योजनाएं चलाई गई, जो सातवीं योजना तक आते आते उसमें बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से उसको आ, बोल सकते हैं कि नई नई टेक्निक जो होते हैं, नई नई तरीके जो होते हैं, उनका प्रयोग कर लिया गया। ठीक है, तो ड्राई फार्मिंग जहाँ पर वर्षा बहुत कम होती है, बारिश बहुत कम होती है, 110 सेंटीमीटर से कम होती है, तो वहाँ पर हम इस प्रकार की कृषि कर सकते हैं। ठीक है, इस प्रकार की जुताई करके हम फसलों के अंदर जो मिट्टी जो रहती है उसकी नमी को बनाकर रख सकते हैं। ठीक है, तो या कितनी हमने यहाँ पर चौदह टाइप की फार्मिंग पढ़ ली है, तो एक बार हम पूरा रिवाइज कर लेते हैं ताकि कोई भी कंफ्यूजन हमें ना रहे। हमने जो सबसे पहले शुरुआत करी थी वो झूम कृषि से करी थी कि झूम कृषि में क्या होता है, इसे स्थानांतरणशील कृषि भी कहा जाता है और काटो और जलाओ कृषि भी कहा जाता है, बुश फैलो कृषि भी इसको कहा जाता है। इसमें हम क्या करते हैं, पहले एक भूमि सिलेक्ट करते हैं, वहाँ पर जो भी वनस्पति उगी हुई है, जो भी वन वगैरह क्षेत्र में जो भी भूमि है, उस भूमि पर जितने भी वृक्ष लगे हुए हैं उसको हम जला देते हैं। उसके बाद वहाँ पर कुछ समय तक कृषि करते हैं, जब भूमि की उपजाऊ क्षमता खत्म हो जाती है तो हम उस स्थान को छोड़कर अन्यत्र चले जाते हैं। ठीक है, तो ये हो गई हमारी झूम कृषि। दूसरी हमने देखी थी निर्वाहक कृषि, तो सिर्फ एक घरेलू निर्वहन के लिए कि हाँ एक जीवन यापन चल जाए उसके लिए जो कृषि की जाती है उसे हम निर्वहन कृषि बोलते हैं। ठीक है, घरेलू उत्पादन के लिए हमें जो जो भी आवश्यकता लगती है हम सिर्फ उसी फसल का वहाँ पर उत्पादन करते हैं, तो वो जीवन निर्वहन के लिए होगी निर्वाहक कृषि। तीसरा हमने देखा था वाणिज्यिक कमर्शियल कृषि क्या होती है, तो वाणिज्यिक कृषि के अंदर पैसा कमाना लक्ष्य रखा जाता है, मतलब कि इससे आपकी एक आमदनी जनरेट हो सकती है, तो उस कृषि को कहा जाता है वाणिज्यिक कृषि। अगला हम बात करते हैं, चौथी हमने पढ़ी थी गहन कृषि, इंटेंसिव फार्मिंग। इसके अंदर क्या किया जाता है, भूमि हमारे पास कम होती है लेकिन श्रम बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, तो इस प्रकार की कृषि को कहा जाता है गहन कृषि और इसमें उत्पादन भी काफ़ी अच्छा होता है। अगला हमने देखा था विस्तृत कृषि, इसी का एक और प्रकार इसी के साथ आता है विस्तृत कृषि। अब विस्तृत कृषि में आपके पास क्षेत्र तो बहुत बड़ा होता है, एरिया तो बहुत बड़ा होता है, लेकिन आपको यहाँ पर कम लोग होते हैं और कम श्रम की आवश्यकता होती है, क्योंकि यहाँ पर आप नई नई मशीनरीज जो होती है, नई नई टेक्निक्स वगैरह का प्रयोग कर लेते हैं। यदि हम ऐसा कंसीडर करें तो यहाँ पर जो प्रति व्यक्ति उत्पादन है वो काफ़ी कम होता है, लेकिन यदि ओवरऑल उत्पादन की बात करें तो वो पर्याप्त होता है, बराबर मात्रा में हो जाता है। ठीक है, तो ये हो गई हमारी गहन कृषि। फिर हमने पढ़ लिया विस्तृत कृषि के बारे में। अब हम देखते हैं इको फार्मिंग के बारे में। इको फार्मिंग क्या होती है?
इको फार्मिंग यानी कि पारिस्थितिकी कृषि होती है, इसमें हम बिल्कुल जैविक उर्वरकों का प्रयोग करते हैं, कोई भी रासायनिक उर्वरक कीटनाशकों का प्रयोग यहाँ नहीं करते हैं, क्योंकि इनके प्रयोग से हमारी पारिस्थितिकी तंत्र जो है वो जो संतुलन काफ़ी प्रभावित हो जाता है, संतुलन उसका बिगड़ जाता है। इसलिए यहाँ पर क्या की जाती है, बिल्कुल जैविक रूप से यहाँ पर खेती की जाती है। तो इस प्रकार की कृषि को पारिस्थितिकी कृषि या फिर इको फार्मिंग बोला जाता है। अगली हमने देखी थी रेंचिंग खेती। रेंचिंग खेती के अंदर क्या होता है कि जो प्राकृतिक वनस्पति होती है उस पर हम भेड़ व गाय को चराते हैं, भेड़ बकरी वगैरह को चराते हैं। तो इस प्रकार की जो कार्य किया जाता है इस प्रकार की खेती को बोला जाता है रेंचिंग खेती। ठीक है, अगली बात करते हैं निगमित खेती की। निगमित खेती या फिर हम बोल सकते हैं कि निगमित खेती या कॉर्पोरेट खेती क्या होती है, तो इसमें जो मंडल जो होता है वो पूरा इसकी देखरेख करता है या उसके अनुसार यहाँ पर खेती करवाई जाती है। पूरा निगम इसकी ध्यान रखता है कि किस तरीके से खेती करना है, मतलब पूरा दायित्व इनके ऊपर होता है। तो इस प्रकार की खेती को बोला जाता है निगमित खेती। ठीक है, और कहाँ कहाँ पर होती है तो हमने देखा था महाराष्ट्र, चेन्नई, तमिलनाडु, इन क्षेत्रों में इस प्रकार की खेती की जाती है, जहाँ पर पूरा दायित्व सरकार के ऊपर होता है कि खेती का उत्पादन कितना होगा, कितना देश को लाभ होगा, इस तरीके से। ठीक है, उसके बाद हमने देखा था सहकारी खेती के अंदर क्या होता है। सहकारी की खेती के अंदर लोगों को रोजगार उपलब्ध करवाना उनका एक लक्ष्य होता है, कोऑपरेटिव खेती इसको बोला जाता है। इसमें जो भूमिहीन कृषक होते हैं या फिर कुछ ऐसे कृषक जो जिनको लाभ नहीं हो रहा है अपनी भूमि से, तो वहाँ पर वो सरकार के अंडर में रहकर पूरा कार्य करते हैं। कुछ लाभ वो किसानों को मिल जाता है और कुछ लाभ यहाँ पर सरकार ले लेती है। तो इस प्रकार की खेती को हम सहकारी खेती बोल सकते हैं। अगला हम बात करते हैं ऑर्गेनिक खेती की। तो पूर्णतः ऑर्गेनिक खेती जहाँ पर पूरा जैविक उर्वरकों का प्रयोग किया जाएगा, इस प्रकार की खेती को बोला जाता है ऑर्गेनिक खेती। 1930-40 के दशक में अल्बर्ट हावर्ड के द्वारा इसकी खोज की गई थी, मतलब उन्होंने इसके जनक माना जाता है ऑर्गेनिक खेती के। और साथ ही 10वीं पंचवर्षीय योजना में इसकी बात की गई है, या मतलब कि क्या किस तरीके से इस खेती को बढ़ावा दिया जा सकता है, ये सारी चीज़ें। और एक गांव का नाम हमने देखा था माकंदपुर गांव है जो उत्तराखंड के नैनीताल में, पूर्णतः ऑर्गेनिक गांव इसको बोला जाता है। और राज्य की बात करें तो राज्य में आ जाता है सिक्किम। ओके, उसके बाद हमने पढ़ा था बायोटिक खेती के बारे में। ठीक है, हाँ, पंजाब जो है बायोटिक बोल सकते हैं कि पंजाब जो है बायोटिक फार्म बनाने के फार्म बना हुआ है। तो प्रथम राज्य कौन सा है जिसने बायोटिक फार्म की स्थापना करी है? पंजाब ने। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो गई। और कोई खेती रह गई है क्या? एक खेती और रह गई इसके अंदर, संविदा खेती। अब संविदा खेती के अंतर्गत क्या आता है? संविदा कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के अंदर हम क्या करते हैं, जैसे कि विशेष किस्मों का उत्पादन करते हैं, जैसे कि आलू, प्याज, सूरजमुखी वगैरह हो गया, तो इनकी कुछ विशेष किस्में बनाते हैं और उसके आधार पर हम फसल का उत्पादन करते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन यहाँ पर किया जा सके। तो इस प्रकार की कृषि को कहा जाता है संविदा कृषि। और बचा है हमारा e agriculture farming. E agriculture farming में क्या होता है कि हम इंटरनेट के माध्यम से सारी जानकारी प्राप्त करते हैं और उसी के माध्यम से यदि हम खेती करते हैं तो उस प्रकार की खेती को कहा जाता है ई एग्रीकल्चर खेती। अब जीरो फार्मिंग आता है।
ज़ीरो फार्मिंग क्या होता है कि ज़ीरो फार्मिंग में हम स्टार्टिंग के जो तीन साल होते हैं बिल्कुल प्रोहिबिटेड रहते हैं कि उसमें आप बिल्कुल रासायनिक जो खाद है, उर्वरक है, उनका प्रयोग नहीं करोगे, आप बिल्कुल जैविक रूप से खेती करोगे, ठीक है। उससे क्या होगा, जो मृदी मृदा जो रहती है, मिट्टी जो है, उसकी उपजाऊ क्षमता बनी रहती है। तो इस प्रकार की खेती को बोला जाता है ज़ीरो फार्मिंग, ठीक है। तो ये सारी खेतियों को एट the last हमने पढ़ा था ड्राई फार्मिंग, शुष्क खेती क्या होता है। तो शुष्क खेती में क्या होता है कि जहाँ पर 110 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है वहाँ पर इस प्रकार की ड्राई फार्मिंग की जाती है। उसमें क्या होता है कि पानी जो रहता है काफ़ी कम नीड होती है, तो उसके लिए हम कुछ ऐसे परंपरागत तरीके अपनाते हैं जिसकी वजह से हम मिट्टी की जो नमी है, पानी की जो क्षमता है, पानी एक्सेप्ट करने की जो उसकी पावर होती है मिट्टी की, उसको काफ़ी लंबे समय तक बनाए रखें। चलो कुछ क्वेश्चन हम कंप्लीट कर लेते हैं। रैंचिंग पद्धति से खेती किस देश में की जाती है? वही भेड़ पालन और जो किया जाता है ना कि भेड़ और बकरी जो रहती है उनको चराया जाता है प्राकृतिक वनस्पति पर, तो अमेरिका, जापान, चीन और ऑस्ट्रेलिया, तो ऑस्ट्रेलिया सही है, ठीक है। और भारत के जो पठारी और पर्वतीय क्षेत्र है वहाँ पर भी इस प्रकार से खेती होती है। भारत में सामान्यतः खेती की कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? मिश्रित खेती भारत में अधिकतर की जाती है। अब मिश्रित खेती में क्या होता है कि बहुत सारी फसलों का उत्पादन एक साथ कर लिया जाता है। खेती की वह कौन सी प्रणाली है जिसमें किसान का सीधा संबंध राज्य से होता है? तो इसका जो सही आंसर है, क्योंकि ऑप्शन हमें दिया हुआ है काश्तकारी खेती, सामूहिक खेती, सहकारी खेती या फिर एक और ऑप्शन है संयुक्त खेती। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए, काश्तकारी खेती। क्योंकि हम सुनते हैं ना कि काश्तकारी खेती में क्या होता है, पहले हम सुनते थे कि जमींदार होते थे, वो भूमि का जो अनाज जितना भी उत्पादन होता था उसका कुछ हिस्सा अपने पास रख लेते थे, ठीक है। तो ये जो काश्तकारी खेती है ना, इसके अंदर क्या होता है कि यहाँ पर कोई भी मिडिल मैन नहीं होगा, मतलब जितना भी प्रॉफिट होगा वो पूरा का पूरा किसान को होगा। अब किसान क्या करेगा, राज्य जो भूमि का उसने प्रयोग किया है, जिस राज्य की भूमि का अपने उसके द्वारा प्रयोग किया गया उसका कुछ हिस्सा जो है, मतलब कि इन टर्म्स ऑफ मनी, वो किसको देता है, सरकार को देता है। तो इस प्रकार की खेती को कहा जाता है काश्तकारी खेती, ठीक है। तो आप ये उसके अंदर भी ऐड कर सकते हो कि खेती का एक प्रकार और होता है जिसे बोला जाता है काश्तकारी खेती। इसमें कोई भी पैसा रखने वाला बीच में मीडिएटर नहीं होता है। जो व्यक्ति जो रहता है, किसान लोग जो रहते हैं, जो अपने फसल का उत्पादन करते हैं, उसका कुछ हिस्सा अमाउंट के रूप में वो सरकार को दे देते हैं, क्योंकि उनके द्वारा राज्य सरकार जो उसकी भूमि का प्रयोग किया गया, उस राज्य की भूमि का प्रयोग किया गया है। आगे बात करते हैं बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में किस प्रकार की खेती की जाती है। तो बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में दियारा प्रकार की खेती की जाती है, ठीक है। जहाँ पर बाढ़ बहुत ज़्यादा आती है तो वहाँ पर हम ये दियारा खेती करते हैं। पर्माकल्चर किसका पर्याय है, पर्माकल्चर का मीनिंग क्या होता है? तो पारिस्थितिकी खेती को ही पर्माकल्चर खेती कहा जाता है। बिल्कुल जैविक रूप से वहाँ पर खेती की जाती है, तो पारिस्थितिकी खेती या फिर इको फार्मिंग को ही पर्माकल्चर खेती कहा जाता है। भारत में झूम खेती किस क्षेत्र में की जाती है, किस क्षेत्र से जहाँ पर झूम खेती की जाती है? जो पूर्वोत्तर क्षेत्र है वहाँ पर की जाती है झूम कृषि। सब्जियों की व्यापारिक खेती को क्या कहा जाता है, जहाँ पर सब्जियों का उत्पादन किया जाता है? तो ऑलरीकल्चर सब्जियों की व्यापारिक खेती को कहा जाता है। और सारे कल्चर जो होते हैं, जैसे सेरीकल्चर और हॉर्टिकल्चर क्या होता है, सिल्वीकल्चर क्या होता है, तो सारे कल्चर हम पहले ही प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं।
स्टॉक फार्मिंग का संबंध किससे होता है? तो स्टॉक फार्मिंग का संबंध होता है पशुओं के प्रजनन से, ठीक है। स्टॉक फार्मिंग संबंधित होता है पशुओं के प्रजनन से, कि पशुओं का जो प्रजनन है उनकी क्षमता को कैसे इम्प्रूव किया जाए, कैसे बढ़ाया जाए। विटीकल्चर का संबंध होता है अंगूर उत्पादन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों की सामान्य वृद्धि के लिए मिट्टी का पीएच मान कितना होना चाहिए? तो छः से साढ़े सात तक हम मान सकते हैं कि मिट्टी का पीएच मान यदि इतना है तो वहाँ पर आसानी से कृषि हो सकती है और वहाँ पर बहुत अच्छे से फसल उग सकती है। तो मिट्टी का पीएच मान छः से साढ़े सात के मध्य होना चाहिए। तो ये कुछ क्वेश्चन हमने कंप्लीट किए हैं और इसके पहले भी आपको मैंने सेवेंटी फाइव क्वेश्चन ऑलरेडी कंप्लीट करवा दिए हैं। तो यदि आपने बीच में कोई भी सेशन मिस कर दिया तो एक बार आप playlist को विजिट करो, उसके अंदर सेवेंटी प्लस वीडियोज़ हो गए हैं, तो आप कोई भी वीडियो मिस करें हैं तो वहाँ पर जाकर देख सकते हो, है ना। चलिए, तो आज के सेशन को हम यहीं एंड करें, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ नए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। Thank you.